Hello guys, welcome to Legum Live. और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ काफ़ी important topic stages of crime. कोई भी ऑफेंस कमिट होता है, कोई भी क्राइम कमिट होता है तो उसके लिए स्टेज रहती हैं। और सब इसको पढ़ना इम्पोर्टेंट इसलिए है कि हमें देखना है कि कौन से वाली स्टेज क्या है, पनिशेबल है। क्योंकि जब हम क्राइम की बात करते हैं तो उसमें स्टेजेस आती हैं, one two three and four. So कौन से वाली स्टेज पनिशेबल है ये पता होना ज़रूरी है, क्योंकि आप इलीगल इंटेंशन लेके घूमते रहो लेकिन आपने कोई एक्ट नहीं किया, उसके लिए preparation नहीं की, उसके लिए आपने attempt नहीं किया, वो कमीशन नहीं किया, ठीक है, तो वो क्या है, पनिशेबल स्टेज नहीं है। आ, क्योंकि हमारे दिमाग में हम किसी को लेके हम number of you know illegal intention लेके घूमते रहते हैं, ठीक है, you know every moment हम किसी के बारे में गलत सोचते रहते हैं कि हमें उसका मर्डर करना, उसको चांटे मारने हैं, ठीक है, उसको ये करना है, उसको वो करना है। तो कुल मिला के हमारी जो इंटेंशन रहती है वो इलीगल रहती है, लेकिन वो पनिशेबल कब होती है, या तो हम preparation करते हैं उस इंटेंशन को आगे बढ़ाने के लिए, या फिर हम attempt करते हैं, या फिर कोई भी ऐसा एक्ट कंप्लीट कर देते हैं, यानी कि कमीशन कर देते हैं जो कि प्रोहिबिटेड बाय law है और जिसके लिए पनिशमेंट का प्रोविज़न दिया गया है हमारी आईपीसी में या किसी भी स्पेशल या लोकल law के अंदर, ठीक है, वो पनिशेबल स्टेज रहती है। तो इंटेंशन not punishable, preparation है ये जनरली क्या है कि पनिशेबल नहीं है, लेकिन कुछ स्पेशल सर्कमस्टांसेस में ये क्या है, पनिशेबल है। जैसे वेजिंग वार की बात करें, या फिर आपका क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी है, या फिर आपको डकैती या फिर रोबरी करते हो, preparation करते हो रोबरी या डकैती करने के लिए, वो भी क्या है आपकी पनिशेबल स्टेज है। यानी कि ये जो और जो attempt है और जो कमीशन है ये जनरली क्या है आपकी पनिशेबल स्टेज है। तो मैं कहूँ यहाँ पे नंबर तीन और नंबर चार ये क्या है आपका attempt एंड कमीशन, ये दो वाली स्टेज क्या है आपकी पनिशेबल है। आप देखोगे आपकी आईपीसी में attempt और कमीशन यानी कि कोई भी you know offence commit हो जाता है उसके लिए पनिशमेंट का प्रोविज़न दिया गया है, चाहे वो आपका मर्डर हो या फिर आपका कल्पेबल होमोसाइड हो या फिर डकैती हो, ठीक है। Generally attempt and commission stage are punishable like attempt to dacoity, attempt to murder, ठीक है। और कमीशन में भी क्या है कि आपको पनिशमेंट दी जाएगी। लेकिन but sometime preparation stage also punishable. Preparation generally क्या है, क्योंकि फॉर एग्जांपल अगर आप किसी को मारना चाहते हो, ठीक है, आपके इंटेंशन है इलीगल इंटेंशन, और आप क्या दुकान पे गए हो, पॉइजन ले रहे हो, आप रस्सियाँ खरीद रहे हो उसको लटकाने के लिए, आप कोई गन खरीद रहे हो, ठीक है, तो ये क्या हुई आपकी preparation स्टेज। और किसी को पता लगा कि आप गन खरीद रहे हो किसी को मारने के लिए, ठीक है, तो ये पनिशेबल नहीं। आप तो कहते हैं मेरे को कोई और काम करना था, आप उसको मैनिपुलेट कर सकते हैं, ठीक है। रस्सियाँ मैंने किसी और काम के लिए, कपड़े बांधने के लिए या कपड़े सुखाने के लिए ली थी, ठीक है, आप उसको मैनिपुलेट कर सकते हो। सो preparation स्टेज वहाँ पे क्या है, पनिशेबल नहीं है। लेकिन कुछ ऐसे स्पेसिफाइड प्रोविजन है हमारी आईपीसी में जो preparation करने पर भी आपको क्या है, सज़ा मिलती है। और वो कौन कौन से हैं? क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी में preparation, लाइक आपके preparation स्टेज का मतलब यहाँ पे क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी में है, आपने एग्रीमेंट कर लिया कि हमने ये वाला काम करना है, तो सो जो क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी है उसमें एग्रीमेंट हो जाता है, वो भी पनिशेबल है। 120 ए और 120 बी जो कि हम आईपीसी से डील करते हैं वो बाद में ऐड किए गए थे हमारी आईपीसी में। उसके बाद जो आपका डेकोरिटी है, आप डेकोरिटी और रोबरी के लिए अगर आप preparation करते हो 399 में आईपीसी, ये इंपॉर्टेंट सेक्शन है, जब हम आगे इसको पढ़ेंगे काफ़ी डिटेल से इसके बारे में पढ़ेंगे तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है और या ये भी क्या है, preparation स्टेज पर पनिशेबल है, राइट। उसके बाद वेजिंग वॉर अगेंस्ट स्टेट, यानी आप स्टेट के अगेंस्ट वेजिंग वॉर करते हो 122 और 126 also a section of IPC जो कि preparation स्टेज वहाँ पे क्या है, पनिशेबल है, ठीक है। काउंटरफिटिंग ऑफ कॉइन के लिए भी अगर आप preparation कर रहे हो वो भी क्या है, पनिशेबल है। तो आपने याद रखना है criminal conspiracy, dacoity and robbery के लिए preparation करना, वेजिंग वॉर 126 का भी एक आपका सेक्शन है। उसके अलावा आपका जो ये काउंटरफिट कॉइन के लिए अगर आप preparation कर रहे हो ये भी क्या है, ये वाली स्टेजेस भी क्या है, पनिशेबल है, ठीक है। ये स्पेसिफाइड प्रोविजन आपके दिमाग में होना चाहिए जब भी आपको आईपीसी को पढ़ना है। उसके बाद rest of the cases of IPC covered under section 511 of Indian Penal Code. तो ये सब चीज़ें आने के बाद कुछ भी अगर ऑफेंसेस बच जाते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल थेफ्ट का attempt होता है, ठीक है, कई बार attempt कैसे रहता है थेफ्ट का, अगर किसी ने किसी की पॉकेट में हाथ डाला, ए ने बी की पॉकेट में हाथ डाला लेकिन उसको कुछ नहीं मिला, क्या attempt माना जाए? बिल्कुल थेफ्ट के लिए attempt माना जाएगा और 511 में फॉल कर जाएगा। आ, आ, क्या बोलते हैं, जब भी थेफ्ट की पनिशमेंट की बात करते हैं वहाँ पे 3 साल की पनिशमेंट है, 511 में उसकी हाफ हो जाएगी, यानी कि 1.5 साल की उसको पनिशमेंट मिल जाएगी, दैट्स इट। सो अगर और कोई भी केसेस बच जाते हैं तो वो आईपीसी के section 511 में फॉल, फॉल कर जाते हैं, जो कि एक लास्ट सेक्शन है हमारा आईपीसी का। सो इसी से रिलेटेड एक हमारी टर्म और है Inchoate crime, जो कि इनकम्प्लीट क्राइम है, वो भी पनिशेबल है। Number 1 abetment, criminal conspiracy, फिर से आया, एग्रीमेंट हुआ है किसी का, किसी के बीच में ए और बी के बीच में एग्रीमेंट हुआ है, ठीक है, 120 ए और 120 बी के अकॉर्डिंग किसी में एग्रीमेंट हुआ, वो पनिशेबल स्टेज है, ओनली एग्रीमेंट हुआ, ठीक है, वो पनिशेबल है। उसके बाद attempt, attempt भी क्या है, इनकम्प्लीट क्राइम है, वो भी क्या है, पनिशेबल है। तो इनको हम Inchoate crime कह सकते हैं। आपसे प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है और इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आपसे पूछेंगे Inchoate crime, इन तीन में से किसी एक को रख देंगे, बाकी तीन चार ऑप्शन आपको अलग देंगे, तो आपको याद रखना अबेटमेंट, क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी और attempt, ये Inchoate crime यानी कि ये इनकम्प्लीट क्राइम है, अभी कंप्लीट नहीं हुए लेकिन फिर भी ये क्या है, पनिशेबल है, तो इनको Inchoate या इनकम्प्लीट क्राइम कहते हैं। प्लीज़ रिमेंबर, अगर तीनों आ जाते हैं कि abetment, criminal conspiracy, attempt, all of the above, answer is all of the above, ठीक है, ये प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब थोड़ा अबेटमेंट के बारे में जान लेते हैं। अबेटमेंट रहती है तीन तरह से हम अबेटमेंट कर सकते हैं किसी को, ठीक है। ये क्या हमारे आईपीसी के 107 से लेके 120 सेक्शन तक फॉल करते हैं।
अबेटमेंट तीन तरह से रहती है। बाय इंस्टिगेशन आप किसी को इंस्टिगेट कर रहे हो, बाय कॉन्स्पिरेसी, ठीक है, बाई आप कॉन्स्पिरेसी करके किसी के साथ मिलके और किसी को मारने का प्लान बनाते हो, दिस इज़ द अबेटमेंट। और आप ऐड करते हो कि फॉर एग्जांपल ए और बी के बीच में काफ़ी लड़ाई झगड़ा चल रहा है, ठीक है, लेकिन आपकी इंटेंशन है, आपकी इलीगल इंटेंशन है, आप क्या करते हो, कुछ पत्थर उठा के उसके हाथ में देते हो, कोई लकड़ी उठा के हाथ में देते हो कि मारो इसको, ये इंटेंशनली ऐड किया आपने, ठीक है। जबकि जनरली आपका मॉरल ड्यूटी क्या बनती है कि आप, आप उन दोनों को अलग करो, लेकिन नहीं, आप क्या करते हो, कहते हो ये लो जी काम करो, ठीक है, this is the intentionally add, ये आपने ध्यान रखना है। तो abetment firstly instigation, secondly conspiracy और थर्डली इंटेंशनली ऐड। प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है, अबेटमेंट का सेक्शन पूछ लेते हैं 107। दूसरी चीज़ यहाँ पे आपको फर्स्टली, सेकेंडली और थर्डली में भी पूछ लेते हैं कि इंटेंशनली ऐड कहाँ पर है 107 में, तो थर्डली है, ये याद रखना, ठीक है। फर्स्टली, सेकेंडली और थर्डली ये चीज़ भी आपसे पूछ लेते हैं, काफ़ी बारीक बारीक चीज़ अबेटमेंट में पूछ लेते हैं। उसके अलावा अबेटमेंट की इलिस्ट्रेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जब भी आप बेयर एक्ट पढ़ते हो इसकी इलिस्ट्रेशन बिल्कुल भी मत छोड़ना, क्योंकि यहाँ पे और पूछने वाला कोई क्वेश्चन बनता ही नहीं है। यहाँ पे आपसे इलिस्ट्रेशन पूछेंगे अबेटमेंट है कि नहीं, या फिर आपसे 107 से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेंगे। So please mark it. Next है क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी, ये इंपॉर्टेंट है, डेफिनेशन 120 ए ऑफ IPC और इसकी जो पनिशमेंट है 120 बी ऑफ IPC। इसमें इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दूं, देखिए क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी दो जगह है हमारा, 107 सेकेंडली में भी अबेटमेंट बाय कॉन्स्पिरेसी है और 120 ए में भी कॉन्स्पिरेसी है। So mere agreement punishable in criminal conspiracy, ये ध्यान रखना है कौन से वाले में, 120 ए में, ठीक है। मेयर एग्रीमेंट हुआ ए और बी ने एग्रीमेंट किया, हमने सी को मारना, इतना एग्रीमेंट हुआ, मीटिंग ऑफ माइंड हुआ, वो पनिशेबल है, क्योंकि ये इनकम्प्लीट क्राइम है और ये preparation स्टेज ही है, तो ये पनिशेबल है। मैं ऑलरेडी इस चीज़ को आपको बता चुका हूँ, प्लीज़ रिमेंबर और इसको मार्क कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। While under section 107 secondly abetment by conspiracy, abetment by conspiracy अगर आप किसी को अबेट करते हो बाय कॉन्स्पिरेसी, उसमें आपका ओवर्ट एक्ट होना चाहिए या इलीगल ओमिशन होना चाहिए। डिफरेंस यही है, 120 ए में जो कॉन्स्पिरेसी है उसमें मेयर एग्रीमेंट है वो भी पनिशेबल है, लेकिन 107 में मेयर एग्रीमेंट है वो पनिशेबल नहीं है। उसके साथ साथ एक्ट भी होना चाहिए, दोनों का एक्ट होना चाहिए, भले ही वो एक्ट attempt में कन्वर्ट हुआ हो, ठीक है, वो फेल हुआ हो, लेकिन वो ओवर्ट एक्ट के लिए ट्राई करना चाहिए या फिर आपने इलीगल ओमिशन किया हो, ठीक है, मतलब आपने ट्राई ज़रूर करना चाहिए, तो कंप्लीट हो या फिर attempt हो। ओवर्ट एक्ट होता है कि ए और बी ने क्या है प्लान किया, हम सी को मारेंगे, और कैसे मारेंगे, उन्होंने कहा कि हम उसको पॉइजन देंगे, ठीक है, कहता है ठीक है आप पॉइजन खरीद के लेके आना, मैं उसके खाने में या उसकी ड्रिंक में मिला दूंगा, इट्स ओके। अब उस केस में क्या रहता है कि अभी ओवर्ट एक्ट हुआ नहीं। ओवर्ट एक्ट कब होगा? जब वो उसके सामने वो रख देंगे, ठीक है। पॉइजन को उन्होंने क्या है कि उसके खाने में रख दिया या उसके ड्रिंक में रख दिया, ओवर्ट एक्ट हो चुका। अब वो फेल होता है तो वो attempt हो जाएगा, और अगर वो पॉइजन ले लेता है तो कंप्लीट हो जाएगा, राइट। तो this is the overt act, ठीक है। समटाइम क्या रहता है, आपकी एक, ड्यूटी रहती है, लीगल ड्यूटी रहती है, और आप क्या करते हो और भी आपस में क्या, अ, मतलब एक प्लान बनाते हैं कि नहीं हमें सी को मारना, हम इसको टाइम से मेडिसिन नहीं देंगे, ठीक है। कहते हैं ठीक है। अब जैसे ही टाइम आया छः बजे का, उन्होंने क्या है मेडिसिन नहीं दी। कोई पे, पेशेंट था, ये और भी क्या थे, नर्सिंग स्टाफ था, और उन्होंने डिसाइड किया था हम सी को मेडिसिन नहीं देंगे शाम वाली, ठीक है, और धीरे धीरे हम इसको ख़त्म कर देंगे। कहते हैं ओके। अब छः बजे उसका जो मेडिसिन का टाइम आया, उस टाइम उन्होंने क्या किया, उसको मेडिसिन नहीं दी, वो अपना काम कर चुके, इलीगल ओमिशन कर चुके। अब उस बंदे की डेथ होती है या नहीं होती मैटर नहीं करता, उन्होंने अबेटमेंट बाय कॉन्स्पिरेसी वो कर चुके, ठीक है। It's okay, आपको समझ आया होगा। मेयर एग्रीमेंट पनिशेबल है क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी 120 ए में, और 107 में आपका ओवर्ट एक्ट होना चाहिए। यही डिफरेंस है। सुप्रीम कोर्ट लॉ क्लर्क में क्वेश्चन आया था। उसके बाद हम बात करते हैं attempt की। Attempt not defined but there are some test like proximity rule, doctrine of locus potenti and impossibility test. There are three test और उनको हम डिस्कस करते हैं। प्रॉक्सिमिटी रूल है वो state of Maharashtra versus Mohammad Yakub and others के केस में सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया था, ठीक है, कि preparation स्टेज क्या है, attempt स्टेज क्या है और ये आपकी कमीशन स्टेज क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे मोहम्मद याकूब का आपको इंपॉर्टेंट you know judgement है, आपको याद रखनी है प्रॉक्सिमिटी रूल से attempt को लेके, प्लीज़ मार्क इट। फिर ये आपका लोकस पोटेंसी, इसमें Malkit Singh versus state of Punjab का केस है कि दिल्ली में पैडी है वो बैन रहती है, ये पंजाब से लेके जाता है, लेकिन ये रास्ते में ही क्या है कि उसका दिमाग बदल जाता है और वो क्या है कि यू टर्न कर लेता है। उस केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला था देखिए जी, कोई काम करने से पहले किसी की साइकोलॉजिकल और फिजिकल कंडीशन चेंज हो सकती है और उसका माइंड चेंज हो सकता है, that's it. Malkit Singh का केस भी आपने attempt से रिलेटेड है, याद रखना। तो उसके ऊपर चार्जेस नहीं लगे थे, सुप्रीम कोर्ट ने बोला था it is a only preparation stage, right. उसके बाद इम्पॉसिबिलिटी टेस्ट था क्वीन एक्सप्रेस वर्सेस मंगेश जीवाजी, ये भी आपने याद रखना। इम्पॉसिबिलिटी टेस्ट समटाइम क्या रहता है इम्पॉसिबिलिटी में कि आप कोई काम करते हो और वो इम्पॉसिबिलिटी हो जाती है, राइट, इम्पॉसिबल हो जाता है, आपने तो attempt कर दिया, राइट, वो इम्पॉसिबल हो जाता है, ठीक है, ये आपने याद रखना है। अदर केस आर वर्सेस रियासत, preparation और attempt से रिलेटेड केस है। Abhinand Mishra most important case, Abhinand Mishra market the state of Bihar, preparation और attempt. ये क्या है कि फॉर्म वॉर्म से डिग्री लेने के चक्कर में किसी यूनिवर्सिटी में अपनी क्या है कि फेक डिग्री डाल देता है, एडमिट कार्ड रिलीज हो जाते हैं, तो रिलीज के लिए वो डालता है, फिर यूनिवर्सिटी को पता लग जाता है कि ये तो काफ़ी फेक डॉक्यूमेंट इसने जमा किए हैं। उस केस में वो कहता है जी अभी तो मैंने एग्जाम दिए ही नहीं, ये तो मेरी अभी preparation से चल रही है, मैंने attempt किया नहीं। सुप्रीम कोर्ट डिनाई कर देता कि नहीं भाई आप क्या है attempt कर चुके, यहाँ पे कोई preparation स्टेज नहीं है। Remember it, mark it, Abhinand Mishra state of Bihar, attempt and preparation का लैंडमार्क जजमेंट है। उसके बाद Balai Chandra Biswas versus state of West Bengal, difference between attempt and preparation का एक केस है, ये भी लैंडमार्क जजमेंट है, ठीक है। उसके बाद R versus Goodball miscarriage case है, ये भी लैंडमार्क है, इसको आप मार्क कर लीजिए, स्टार लगा लीजिए, ये केस आपको बताएगा क्योंकि ये इलिस्ट्रेशन बेस आएगा ये वाला केस। इम्पॉसिबिलिटी क्या थी इसमें, क्या है कि मिसकैरेज कराता है वो बंदा और मिसकैरेज क्या है, एक ऑफेंस है, लेकिन पता चलता है थी कि वो तो क्या है प्रेग्नेंट थी नहीं लेडीज, मिसकैरेज एक ऑफेंस है, राइट, लेकिन वो उसको क्या है दवाइयाँ देता है और बाद में पता लगता है वो लेडीज़ तो प्रेग्नेंट ही नहीं थी। इस केस में आपसे किसी भी law एग्जाम में पूछ सकते हैं बाय इलिस्ट्रेशन और बाय आपसे डिस्क्रिप्टिव, ठीक है, दोनों तरह के क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे, डिस्क्रिप्टिव भी आपसे पूछ सकते हैं और ऑब्जेक्टिव भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो या, याद रखना कि impossibility of commission of an offence no defence, impossibility होगी कि वो ऑफेंस था वो कमिट ही नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि वो प्रेग्नेंट ही नहीं थी, लेकिन उसने अपने पार्ट पे क्या किया, वो मेडिसिन दे दी थी मिसकैरेज वाली, अब मैटर नहीं करता वो प्रेग्नेंट थी या नहीं, उसने अपना काम किया ना तो वो लायबल रहेगा। वो ये डिफेंस नहीं ले सकता कि ये इम्पॉसिबिलिटी होगी थी उस केस में और कमीशन में, और कमीशन ऑफ एन ऑफेंस, और ये मेरा डिफेंस है। कोर्ट कहेगा बिल्कुल नहीं, आपने मिसकैरेज के लिए अपनी एफर्ट लगाई ना, बस आपका काम हो चुका, आप इसके लिए लायबल हो, मैटर नहीं करता वो प्रेग्नेंट थी या नहीं। ध्यान रखना ये डिस्क्रिप्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों में आ सकता है क्वेश्चन। इलिस्ट्रेशन बेस यहाँ पे मार्क कर लीजिए, इलिस्ट्रेशन बेस। उसके बाद आपसे एक यू नो जनरल क्वेश्चन बनता है यहाँ पे आपका आईपीसी से। 309 only section in IPC, attempt is punishable but can not punish the offender if attempt is completed. ठीक है, यहाँ पे क्या है कि 309 है वो आईपीसी में attempt कौन सा है 309, attempt टू सुसाइड। अगर आप सुसाइड करते हो और आप बच जाते हो, ठीक है, attempt हुआ ना, तो आपके लिए सजा का प्रोविजन है एक साल का, राइट। और अगर आप कंप्लीट कर ले, आप मर ही जाते हो तो सज़ा किसको देंगे, इसलिए अगर ऑफेंडर attempt करता है और वो कंप्लीट हो जाता है, यानी कि वो सुसाइड कर ही लेता है, तो नॉट पनिशेबल। अब सज़ा किसको देंगे, और attempt is punishable, अगर वो बच जाता है तो एक साल की सज़ा का प्रोविजन है। तो इसमें भी दो चार लैंडमार्क जजमेंट है, वो हम किसी अलग वीडियो में बताएंगे, ठीक है। तो होप सो ये जो लेक्चर है, ये जो वीडियो आपको पसंद आया होगा, प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। यहाँ पे LLB law से रिलेटेड बहुत सारे कॉन्सेप्ट क्लियर किए जाते हैं, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं आपको कौन से वाला टॉपिक चाहिए। उसके अलावा आप LLB की ट्यूशन के लिए हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, ठीक है। आपको बड़े अच्छे से पढ़ाया जाएगा विद कॉन्सेप्ट क्लियरिटी के साथ। उसके साथ साथ आपको Judiciary और एडीए के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको बताया जाएगा कौन से वाला इंपॉर्टेंट है, राइट। सो जो भी बच्चा इंटरेस्टेड है प्लस दिए गए नंबर पर कॉल करें, व्हाट्सअप करें। उसके अलावा आप क्या है अ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस मिलेंगे। और कमेंट बॉक्स के लिए आप, आपके लिए एक है, केस है, उसमें मैं आपको बता दूं कि आपको बताना है कि Indira Sawhney versus Union of India का जो केस था, Indira Sawhney versus Union of India का केस वो किससे रिलेटेड है? Please market Indira Sawhney versus Union of India, आपको कमेंट बॉक्स में इसको बताना है कि ये वाला केस किससे बिलोंग करता है, ठीक है। सो बेस्ट ऑफ लक, लगे रहिए, be safe and be positive.